तो गाइस आप लोगों को पता ही होगा, हर दो महीने के बाद हमारे free fire गेम में एक अपडेट आता है, जिस अपडेट में हमको बहुत सारी न्यू चीजें अपने गेम में देखने के लिए मिलती है।
है। हैं।
जैसे कि कोई न्यू गन आता है, कोई न्यू कैरेक्टर आता है, कोई न्यू पेट आता है एंड बहुत सारी चीजें हमारे मैप में चेंज होती है। बट इस बार जो हमारा OB37 update है वो बहुत ही जबरदस्त होने वाला है।
हैं।
और इस वाले अपडेट में एक नहीं, पांच नहीं, दस नहीं गाइस, बहुत सारी चीजें चेंज होने वाली है, जिससे कि हमारे गेम का इंटरेस्ट बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा और हमको खेलने में भी मजा आएगा।
है। जी हैं।
बट उससे पहले अगर आप लोगों ने मुझे INSTAGRAM पे फॉलो नहीं किया तो INSTAGRAM पे फॉलो कर लो, अगर चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर दो।
बट
एंड गाइस ये अपडेट आने वाला है हमारे इसी मंथ की 16 November को।
दो।
तो गाइस अब चलते हैं हम फर्स्ट अपडेट की तरफ। यहाँ पे जो हमारा फर्स्ट अपडेट आने वाला है वो आने वाला है हमारे गेम में एक न्यू गन, और उस गन का नाम होगा गाइस ट्रोजोन।
और और
और इस गन के अंदर दो फायर मोड होंगे एंड इसको आप शॉर्ट गन की तरह भी यूज कर सकते हो। और इसी के साथ आप लोग यहाँ पे इसको चेंज करके ग्रेनेड लॉन्चर की तरह भी यूज कर सकते हो। और गाइस यहाँ पे हमारा जो नेक्स्ट अपडेट निकल के आ रहा है वो आ रहा है हमारा सीएस रैंक से रिलेटेड। और सीएस रैंक में इस बार ऐसा कुछ होने वाला है जो अनएक्सेप्टेड था और जो आप लोगों ने कभी सोचा भी नहीं था।
और था।
गाइस आप लोग रैंक गेम तो खेलते होंगे एंड रैंक गेम में बहुत सारे लोड आउट आते हैं जिसमें बोन फायर होता है, एयर ड्रॉप होता है एंड स्कैनर होता है एंड और भी दो तीन चीजें होती हैं। बट अपडेट से पहले हम उन चीजों को यूज नहीं कर सकते हैं, बट अपडेट के बाद सीएस रैंक में हम उन चीजों को यूज कर सकते हैं। बट इस ob37 update के बाद आप लोग सीएस रैंक में बोन फायर और स्कैनर यूज कर पाओगे।
हैं।
एंड गाइस नेक्स्ट अपडेट हमारा निकल के आ रहा है एक पैट से रिलेटेड। इस अपडेट के बाद हमारे गेम में एक न्यू पैट आने वाला है एंड गाइस इस पैट का नाम होने वाला है अर्बोन। एंड गाइस जैसे ही आप लोग इस पैट का एबिलिटी को यूज करके पूरे मैप में कहीं भी मार्क लगा के कंफर्म करोगे तो 50 मीटर के अंदर जितने भी एनिमीज ऑफ नंबर होंगे वो आपको ये बता देगा, मतलब उनकी लोकेशन नहीं बताएगा, 50 मीटर के अंदर जितने भी एनिमी होंगे उतने बता देगा, 1 2 3 4 5 ऐसे।
गे
एंड गाइस यहाँ पे हमारा नेक्स्ट अपडेट जो निकल के आ रहा है वो आ रहा है यहाँ पे मिली वेपन से रिलेटेड, और जो कि आप लोगों को इस अपडेट के देखने के लिए बाद मिलेगा।
से और
और जैसे ही अपडेट आएगा इसके बाद आप लोगों को मिलेगा एक न्यू मिली वेपन, और जैसे ही आप लोग इसे यूज करोगे तो ये एनिमी के 80% डैमेज को रिड्यूस कर देगा, जिससे कि आप लोगों को एनिमी को मारने में भी बहुत आसानी होगी।
और गा
और जैसे ही एनिमी का गन रिलोड या वो आपको मारना बंद करे तो आप लोग इसको तुरंत हटा के अपना गन निकाल के उसको इजिली मार सकते हो।
और
और गाइस नेक्स्ट अपडेट जो आने वाला है उसे सुनने के बाद तो आप लोगों के होश ही उड़ जाएंगे।
ये
यहाँ पे आप लोगों को एक न्यू आइटम देखने के लिए मिलेगा जिसका नाम होगा ट्रैम्पोलाइन। इस आइटम का यूज करके आप लोग हाई जंप कर सकते हो, जैसे ग्लूवॉल के ऊपर या दीवार के ऊपर, या कोई एनिमी पैक करके बैठा है तो उसके ऊपर भी आप लोग जा सकते हो और उसके बाद आप लोग इजीली उसको मार सकते हो।
हो
एंड गाइस नेक्स्ट अपडेट जो होने वाला है वो होने वाला है एयर ड्रॉप से रिलेटेड। ये एयर ड्रॉप कोई नॉर्मल एयर ड्रॉप नहीं है, इस एयर ड्रॉप का आप लोग लेवल अप कर सकते हो, बट इस एयर ड्रॉप का लेवल अप तभी होगा, उससे पहले आप लोगों को इसको चार्ज करना होगा।
हो
और जैसे जैसे आप लोग इसे चार्ज करके इसका लेवल अप करोगे ऐसे ऐसे आपको अच्छे अच्छे आइटम्स मिलते रहेंगे।
ऐ
और जैसे ही ये एयर ड्रॉप लेवल 1 का होगा तो आपको इसमें नॉर्मल चीजें मिलेंगी। एंड जैसे ही आप लोग इसे सेकंड लेवल का करोगे उसके बाद आपको लॉन्चर वगैरह और सुपर मेडिकिट मिलेगी। एंड अगर आप लोग इसे थर्ड लेवल का करते हो तो उसमें आप लोगों को इसमें हॉर्स लाइन देखने के लिए मिलेगा, जिससे कि आप अपने आप को भी रिवाइव कर सकते हो। और ये सारी चीजें रैंक मोड में अवेलेबल होंगी, जिससे कि आप लोग को रैंक पुश करने में बहुत ही मजा आने वाला है। और नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो गाइस हमारे गेम में आने वाले हैं यहाँ पे दो न्यू मोड।
और
पहला मोड होने वाला है हमारा यहाँ पे फुटबॉल मोड। इस मोड में आप लोगों को एक गन मिलेगा और आप लोगों को इस फुटबॉल पे फायर करके यहाँ पे गोल करना होता है। एक तरफ आपकी टीम होगी और दूसरी तरफ दूसरी टीम होगी, दोनों टीमों में से जो टीम ज्यादा गोल करेगी उन लोगों को मिलेगा कुछ आइटम।
एक और
दूसरे मोड की बात करें तो दूसरा मोड होने वाला है यहाँ पे हमारा ज़ॉम्बी और ये वाला मोड इतना मजेदार होता है, आप लोग इसमें पूरा खो जाओगे, पूरा एंजॉय के साथ खेलोगे।
टर्म्स मोड
कब आपने ये गेम खेला, कब खत्म किया, आपको पता भी नहीं चलेगा और इतना टफ होगा बहुत ही ज्यादा।
तो
मुझे तो इस मोड का बहुत ज्यादा इंतजार है। अगर आप लोग भी इस मोड का इंतजार कर रहे हो तो कमेंट करके जरूर से बताना। और गाइस नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो ये वाला अपडेट बहुत ही यूनिक सा होने वाला है।
ना
अपडेट के बाद जैसे ही हमारा मैप होता है फुल मैप वाला, आप लोग रैंक गेम खेलो, क्लासिक खेलो, कुछ भी खेलो, तो आप लोगों को यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा जूम इन जूम आउट का। और जो लोग Free Fire खेलते हैं उन लोगों को पता ही होगा, अगर हमें किसी चीज को मैप को जूम करना होता है तो हम दो फिंगर लगा के उसको जूम करते थे या साइड से जूम करते थे, बट इस तरीके से हमको जूम करने का ऑप्शन नहीं मिलता था। बट अब से हमको यहाँ पे सिर्फ एक ऑप्शन मिलेगा, हमको सिर्फ ऊपर और नीचे करना है। अगर हमको जूम करना है तो प्लस पे जाना पड़ेगा और माइनस करना है तो नीचे आना पड़ेगा।
है
और नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो गाइस ये होने वाला है हमारा कटाना से रिलेटेड। तो आप लोग देख सकते हो अपडेट के तुरंत बाद हमारा कटाना कुछ इस तरीके से यहाँ पे चलेगा, जैसे कि कुंफू कुछ इस तरीके से कराटे वगैरह का होता है, और जो कि देखने में बहुत ही ओपी एंड मस्त लग रहा है।
है।
एंड गाइस नेक्स्ट अपडेट जो निकल कर आता है ये आता है हमारे लोन वुल्फ मोड को लेकर। अपडेट के बाद लोन वुल्फ में हमको एक न्यू मैप देखने के लिए मिलेगा जिसका नाम होगा आइस ग्राउंड, जिसमें आपको चारों तरफ बर्फ ही बर्फ दिखाई देगा, जिसको यहाँ पे विंटर की थीम पे डिजाइन किया गया है, बहुत ही अच्छा व्यू देगा लोन वुल्फ खेलते टाइम।
अपडेट जिस और
एंड गाइस यहाँ पे हमारा लास्ट एंड अब तक का सबसे जबरदस्त अपडेट।
अब
अपडेट के तुरंत बाद आप लोगों को हमारे गेम में मिलेगा एक मिनी लॉन्च पैड, और जो कि इस तरीके का आप लोगों को दिखाई देगा और ये देखने में बहुत ही अच्छा और बहुत ही मस्त लग रहा है। और ये मिनी लॉन्च पैड आप लोगों को मैप के लास्ट सेकंड जोन में देखने के लिए मिलेगा और आप लोग इसको अपनी मर्जी से अपने हिसाब से कहीं से भी एडजस्ट कर सकते हो, कहीं पर भी जा सकते हो।
और
एंड गाइस जैसे ही इस मिनी लॉन्च पैड का नाम है मिनी लॉन्च पैड, वैसे ही इसका काम है, मतलब जितना छोटा है उतना ही छोटा काम करेगा।
हो।
अगर आप लोग सोचते हो कि बड़े लॉन्च पैड की तरह इससे बहुत दूर का डिस्टेंस तय कर सकते हो तो ऐसा नहीं है।
करेगा। है।
जैसे कि इसका नाम है मिनी लॉन्च पैड तो ये थोड़े ही दूर की डिस्टेंस दूरी तय करेगा। तो गाइस ये थे हमारे इंपॉर्टेंट और बड़े बड़े अपडेट।
बट
ऐसे ही बहुत सारे अपडेट जो इस बार हमारे ob37 में आने वाले हैं, जो कि मैंने आप लोगों को नहीं बताए, क्योंकि गाइस जो इंपॉर्टेंट अपडेट थे वही मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताए।
एंड
और भी बहुत सारे छोटे छोटे अपडेट है, जैसे ही हमारा गेम अपडेट आएगा तो आप लोग अपडेट करके वहां पे देख लेना। बट ये वाले जो इंपॉर्टेंट अपडेट थे फुल मैप से रिलेटेड, सीएस से रिलेटेड, वो मैंने आप लोगों को बता दी। होप गाइस आप लोगों को ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर देना और भी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए। एंड गाइस चार या पांच दिन में वीडियो आने का मतलब यही है कि गाइस मतलब मेरे जो बड़े भाई हैं उनको बेटा हुआ है, इसलिए घर में भीड़ भड़ाका बहुत हो रहा है, मतलब मेहमान वगैरह और थोड़ा हॉस्पिटल में आना जाना, मतलब बहुत सारे काम करने पड़ रहे थे। एंड गाइस बस दो या तीन दिन का काम और है घर पे, उसके बाद मैं यूट्यूब पे फिर से रेगुलर हो जाऊंगा।
मुझे। तो
गाइस सारे भाई लोग लाइक और शेयर सब्सक्राइब कर देना जिसने भी नहीं किया अभी तक, और गाइस INSTAGRAM पे फॉलो नहीं किया तो INSTAGRAM पे भी फॉलो कर लेना। तो चलो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।